हे एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Crispy Aloo Pkoda की रेसिपी, जो कि बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी से बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के आलू और मैंने इनका छिलका उतार के इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है और अब मैं इन्हें स्लाइस में कट कर रही हूँ। मैंने इन्हें गोल शेप में कट किया है और इन्हें बहुत ही पतला पतला कट करना है। हम अपने सभी आलूओं को इसी तरह से कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने इन्हें कितना पतला कट कर किया है। अब एक बाउल में पानी लेके हम अपने आलूओं को इसमें डिप कर लेंगे ताकि हमारे आलू जो हैं वो काले ना पड़े। अब एक बाउल लेंगे और इसमें मैंने ऐड किया है 1 कप besan और इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून चावल का आटा। आप चाहें तो corn flour भी ऐड कर सकते हैं। 1 teaspoon chilli flakes, 1 teaspoon salt, 1/4 teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon chat masala और 1/4 टीस्पून Jeera. अब इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। एक साथ सारा पानी ऐड ना करें, पानी इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करें। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। मैं इसमें थोड़ा पानी और ऐड करूँगी। बैटर को हमने ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। थोड़ा सा पानी मैं और ऐड करूँगी। अब इसे अच्छे से फेंट लेंगे। इसे बहुत अच्छी तरह से फेंटें। इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून baking powder. अब आलू के स्लाइस को हम besan में इस तरह से डिप करेंगे। सभी आलूओं में से पानी को हम ड्रेन कर लेंगे।
अब एक पैन में हम ऑयल गरम करेंगे। ऑयल को बहुत अच्छे से गरम करना है। अब आलू के स्लाइस को हम besan में डिप करके ऑयल में ऐड करते जाएँगे। एक मिनट तक इसे ऐसे ही फ्राई होने दें। आप देख सकते हैं कि इसमें गोल्डन कलर आना स्टार्ट हो गया है। हम सभी आलूओं को ऑयल में ऐड कर देंगे और इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हम अपने पकोड़ों को फ्लिप कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि इन पे कितना अच्छा गोल्डन सा कलर आया है और ये देखने में भी कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। हमारे आलू को, आलू के पकोड़े अब फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे आलू के सभी पकोड़े जो है वो फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें सर्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे क्रिस्पी आलू के पकोड़े कितने अच्छे बनकर रेडी हुए हैं। मैंने इन्हें ग्रीन चटनी और केचप के साथ सर्व किया है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।